नमस्कार साथियों, NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel पे आप सभी साथियों का स्वागत है। शाम सात बजे ये क्लास आपको सुबह वाली करंट को अपडेट करवाया जाता है। जो भी विद्यार्थी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। और आज 30 अप्रैल है, लास्ट 30 अप्रैल 2024 के जितने भी Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं उनको डिस्कस करेंगे। हालांकि आज आपको जो APRIL Month के जितने भी क्वेश्चन हैं एमसीक्यू टॉप 100 क्वेश्चन उसकी क्लास मैं आपको दे चुका हूं। अभी एक वन लाइनर क्लास हो रहेगी, वो कल आपको प्राप्त होगी। तो करें स्टार्ट आज की महत्वपूर्ण क्लास। आपके सामने आपका पहला प्रश्न। उससे पहले ये पुस्तक जरूर खरीद लें जो भी विद्यार्थी लगातार Current affairs से जुड़े हुए हैं। पहला प्रश्न, मलेशिया में आयोजित उनसठवीं इनविटेशनल एज ग्रुप स्पर्धा के 200 मीटर बटरफ्लाई में उदयपुर के किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता? और जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन आता है, मैंने एक बात आपको बार बार कही कि इस खिलाड़ी का युग चल रहा है, किसी का दिन चलता है, इस खिलाड़ी का युग चलता है। और नाम भी क्या है? युग चेलानी। क्या नाम है? युग चेलानी। उदयपुर के तैराक हैं। उदयपुर के क्या है? तैराक है। कोई भी देख लो, चाहे आप पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम देख लो, आप छठे खेलो इंडिया यूथ गेम देख लो, कोई चैंपियनशिप देख लो, इस खिलाड़ी के द्वारा कोई ना कोई पदक जीता जाता है। ठीक है, आयरन नेहरा ये सीकर जिले के तैराक हैं, जबकि फिरदौस कायम खानी ये भीलवाड़ा जिले की तैराक हैं, और आशीष कुमार ये अभी खिलाड़ी बनने जा रहे हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। मलेशिया में आयोजित उनसठवीं invitational age group 200 metre butterfly. Butterfly वैसे क्या होती है? तितली होती है। और तितली कैसे उड़ती है? तितली ऐसे उड़ती है। और आपने तैराक को तैरते हुए देखा है, ठीक है, एक इधर हाथ लगाता है, इधर लगाता है, पानी को पीछे इधर खेलता है, तितली की तरह वो करता है। इसलिए इस प्रतियोगिता का नाम भी क्या हो जाता है? बटरफ्लाई। ठीक है, अगला देखो, 26 अप्रैल 2024 को राजस्थान की किस विधानसभा सीट से उपचुनाव हुए? करणपुर, बागीदौरा, रामगढ़, जायल। बात आती है 25 नवंबर की। 25 नवंबर का ऐतिहासिक दिन 2023, इस दिन हमारे राजस्थान विधानसभा के चुनाव हुए। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 199 सीट पे हुए थे। सीटें कितनी थी उस समय? 199, 200 पे होने थे, एक सीट क्या रह गई थी, उपचुनाव हुए थे, वहां सीट खाली रही। विधानसभा सीट चुनाव हुए और इसके अंदर क्या हुआ कि एक करणपुर की सीट थी, करणपुर की सीट है, वहां गुरमीत कुन्नर जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे उनका निधन हो गया, इस वजह से चुनाव नहीं हुए। फिर क्या हुआ, समय बीतता गया और एक सीट थी बागीदौरा। बागीदौरा से जो एमएलए थे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कौन? महेंद्र जीत सिंह मालविया।
महेंद्र जीत सिंह मालविया, ये थे कांग्रेस के। अब इन्होंने कांग्रेस छोड़ दी, भाजपा में आ गए और इस विधायक पद से सदस्य संख्या सीट से इन्होंने त्याग पत्र दे दिया। तो ज़ाहिर सी बात है, जब सीट खाली होती है विधानसभा की तो छह महीने बाद चुनाव करवाने ज़रूरी है। तो चुनाव हुए 26 अप्रैल 2024 को, लगभग 77 प्रतिशत मतदान हुआ। अब देखो इस बागी द्वारा वोट से कांग्रेस जीती है या कौन सी पार्टी जीती है, वो इसके नतीजे आएँगे तब। ठीक है, ये क्वेश्चन क्यों बताया? क्योंकि आपको याद रखना है वर्तमान सोलहवीं विधानसभा चल रही है और पिछली बार rpsc ने ये प्रश्न पूछा कि पंद्रहवीं विधानसभा के अंदर कितने उपचुनाव हुए? आठ उपचुनाव हुए। अब तक की अपडेट के अनुसार सोलहवीं विधानसभा में दो उपचुनाव हो चुके हैं। ये चीजें परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। सोलहवीं राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के दौरान किस दल के प्रत्याशी की मृत्यु के कारण करणपुर श्री गंगानगर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र का चुनाव स्थगित किया गया था? सेम इसी प्रकार का प्रश्न पिछले साल फरवरी 2019 को जो rpsc सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था, rpsc सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ, उसने वहाँ रिपीट किया, वहाँ लिखा था पंद्रहवीं विधानसभा और वहाँ लिखा था 2018। सेम यही कंडीशन थी, इसी प्रकार का प्रश्न पूछा गया था और इसी प्रकार अब मैंने ताजा पूछ लिया कि सोलहवीं राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में टोटल 200 सीटें थी, एक सीट पे चुनाव नहीं हुए, वो सीट किस पार्टी की थी? वो थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इसके जो प्रतिनिधि थे वो थे डॉक्टर गुरमीत कुन्नर, जिनका निधन होने की वजह से चुनाव नहीं हुए, बाद में चुनाव हुए और इनके पुत्र जो थे रुपिंदर कुन्नर, वो कांग्रेस के विजय रहे थे। सेम पर्सन आया था पिछले साल, उसमें जो निर्वाचन क्षेत्र का चुनाव था बसपा, ठीक है, बसपा भारतीय बहुजन समाजवाद पार्टी, जो सीट थी रामगढ़ से, रामगढ़ अलवर विधानसभा से सीट थी, वो खाली रही थी, यहाँ पे बसपा प्रत्याशी का निधन हुआ था। सेम मैंने इसको इस विधानसभा में कन्वर्ट कर दिया। ये प्रश्न देखो, राजस्थान में 2023 में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी द्वारा जीती गई सीटों का अंतर। ये प्रश्न भी rpsc सेकंड ग्रेड में एक बार फिर रिपीट हुआ फरवरी 2019 के एग्जाम में। वहाँ उसने ये पूछा था कि राजस्थान में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव के अंदर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दो बड़ी पार्टी है, उनमें सीटों का अंतर कितना था। मैंने उसको परिवर्तित करके 2023 बना दिया। सेम यही कंडीशन, कांग्रेस को उनहत्तर सीट मिली और भाजपा को 115 सीट मिली। इसका मतलब इन दोनों में अंतर आया 46 सीटों का। कितना? 46। ये उत्तर हो गया। अगर आपसे पेपर में पूछे, हालांकि अब नहीं पूछेगा, अब 2023 का पूछेगा, अगर 2018 का पूछे तो दोनों में सीटों का अंतर रहा था 26, 26 का। अब आज के जो तीन प्रश्न है ये, ये सुबह मैंने करंट में बताए थे, तीनों बता दिए, तीनों सेम पिछली विधानसभा के अकॉर्डिंग पूछे गए थे, उसी के अकॉर्डिंग मैंने तीनों बता दिए। निश्चित यहां से दोबारा प्रश्न रिपीट होगा, इनको याद करना। नाबार्ड के सहयोग से किस जिले के ग्रामीण महिलाओं के समूह ने शक्ति ब्रांड के साथ मसाला उद्योग की शुरुआत की थी? श्री डूंगरगढ़ बीकानेर की कुछ महिलाओं ने मिलकर 2022 में एक शक्ति ब्रांड नाम से मसाला उद्योग की शुरुआत कर दी कर दी। आज ये ऐसी कंडीशन पहुंच चुकी है कि इस शक्ति ब्रांड की मसाला उद्योग की शुरुआत में 400 प्लस महिलाएं स्वावलंबन बन चुकी है। जैसे सरकार ने योजना चला रखी है लखपति दीदी योजना, उसी के अकॉर्डिंग महिलाएं क्या स्वावलंबन होती जा रही है, महिला समय सहायता समूह से ये काम किया जा रहा है। तो ये कहाँ से शुरुआत हुई? श्री डूंगरगढ़ बीकानेर से। खोलाई गांव जयपुर राजस्थान का पहला इंटीग्रेटेड रिसोर्स लोकल पार्क बन चुका है। पीपला जजिया जैसलमेर, यहाँ टोही विमान क्रैश हो गया था। सिंदेसर खुर्द राजसमंद, ये एक चांदी की खान विश्व की दूसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक खान का दर्जा मिला है। फिर हमने पढ़ा हाल ही में जारी ओरामैक्स मीडिया रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में सिनेमा दर्शकों की संख्या में सर्वाधिक वृद्धि किस राज्य में? भाई 2023 की बात है, अपने राजस्थान वालों ने क्या किया है, सबसे ज्यादा सिनेमा में फिल्म देखी। गदर टू है, जवान है, बाहुबली है, ठीक है, इस प्रकार की जितने भी मुख्य मुख्य फिल्में सबसे ज्यादा, और पिछले एक साल में राजस्थान में एक सौ इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि हुई। अब अंदाजा लगा लो सिनेमा में फिल्म देखने कौन कौन गया है, सोच लो, ठीक है। पिछले एक साल में भर्ती आई नहीं, चुनाव हुए, मजे से फिल्में फिल्में देखी अच्छी, ठीक है, जो भी नई फिल्में आई फिल्में, यानी कहाँ 2022 में सिर्फ 26 करोड़ दर्शक थे सिनेमा के राजस्थान के, 2023 में बढ़कर 60 करोड़ हो गए। अब देख लो, ठीक है, ये बटरफ्लाई तितलियां आ रही है, भंवरे, कितने फिल्म देख के आए होंगे पिछले साल, एक साल, ठीक है, क्योंकि निश्चित है कि ग्रामीण क्षेत्रों में पास में नहीं होता, दूर होता है, ठीक है, तो शौक होता है कि बाजार में जाएंगे, शहर में जाएंगे, फिल्म जरूर देख के आएंगे सिनेमा में। ऐसे करते करते राजस्थान तो छा गया, एक सौ इक्यावन प्रतिशत वृद्धि कर गया स्थिति, तो याद रखिए।
ठीक है। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो NANAK CLASSES SHIV SIR, इसमें आपको सुबह इंडिया और साइंस की क्विज मिलती है, जबकि शाम को, शाम को राजस्थान जीके की, ठीक है, राजस्थान जीके की special topic wise test series मिलती है स्पेशल। और हमारी स्पेशलिस्ट जो, अ, इस जीके को डालने वाली है, हमारी टेक्निकल टीम और हमारी विशेषज्ञ मोनिका स्पेशल आपको स्पेशल टॉपिक बता के और आपको रोज क्वेश्चन देती हैं। तो जब भी आप पढ़ते पढ़ते बोर हो जाओ, आप पढ़ा करो, इनको क्विज देखा करो, गजब की आपकी तैयारी हो गई। तो निरंतर मेहनत करो और सफलता आपको मिलेगी। बस उस सफलता के लिए कार्य योजना बनाना पड़ेगा, फिर ही आप लक्ष्य तक प्राप्त कर सकते हो। अप्रैल महीने की करंट तैयार हो चुकी है, आपको कल टेस्ट मिल जाएगा और दो तीन दिनों में पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। निरंतर मेहनत करो, अच्छे तरीके से पढ़ो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।